ओम शांति। आपको आज मैं सबसे पहले महाशिवरात्रि की शुभकामनाएँ देता हूँ। ऐसे एक महान पर्व जब परमपिता परमात्मा स्वयं धरती पर आकर के हमें शिव और रात्रि का महत्व समझाते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें, और हमें बताते हैं कि ये रात्रि क्यों है, क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं कि सारी आत्माएँ भटक रही हैं, सबके सब अहंकार में, ईर्ष्या, नफरत, द्वेष में भटक रहे हैं और एक दूसरे के साथ में लड़ रहे हैं, तो इसी को रात्रि कहा जाता है। रात्रि मतलब मन का अंधकार, आत्मा अंधकार में है। रात वाली रात्रि नहीं, मन की रात्रि, जहाँ हमें पता नहीं कि हमारे लिए रास्ता क्या सही है, हमें ये नहीं पता कि हमें परमात्मा से शक्तियाँ कैसे लेनी है, उनसे मदद कैसे लेनी है, अपनी सारी दिक्कतों को, सारे भार को हम कैसे परमात्मा के ऊपर डालें ताकि परमात्मा हमारे सारे बोझ को उठाएँ और हम हल्का हो जाएं, जिसको कहते हैं मुक्ति। तो परमात्मा इस शिवरात्रि पर हमें एक महत्वपूर्ण वरदान देते हैं जिससे हम समझ पाते हैं कि कैसे हम परमात्मा के ऊपर सब कुछ अर्पण करें। तो आए समझे इस वरदान को। बाबा कहते हैं, हर संकल्प बाप के आगे अर्पण कर कमजोरियों को दूर करने वाले सदा स्वतंत्र भवा। तो ये कमजोरियां क्या हैं? अगर आप देखें तो शिवरात्रि मतलब हम शिवलिंग के ऊपर जाकर के भांग या धतूरा डालते हैं, ये सारी चीज़ें नशे की चीज़ें हैं। तो अब परमात्मा तो निराकार है, अभोक्ता है, ना कोई कोई भोग स्वीकार करता है, ना ही उनका कोई शरीर है, तो वो कैसे खाएंगे भांग धतूरा? ये तो एक प्रतीक हो गया किस चीज़ का कि हे प्रभु, मेरे अंदर ये सारी चीज़ों का नशा है, मेरे अंदर गंदी आदतों का नशा है, मेरे अंदर औरों के अंदर बुराई देखने का नशा है, मेरे अंदर अहंकार है, ईर्ष्या है, घृणा है, नफरत है, मेरे अंदर डाउट है, मेरे अंदर पॉजिटिविटी नेगेटिविटी है, मेरे अंदर नकारात्मक संकल्पों का मेरे अंदर एक प्रकार से नशा है। हमेशा मैं हर चीज़ के अंदर बुराइयां देखता हूँ, हर व्यक्ति के अंदर बुराइयां देखता हूँ, हर सिचुएशन में बुराइयां दिखती हैं मुझे। मैं किसी पे भरोसा नहीं कर पाता, मुझे अपने ऊपर भी इतना भरोसा नहीं, ट्रस्ट नहीं है कि मैं कर पाऊंगा, और मुझे औरों के ऊपर भी नहीं है। तो हमारे कितने सारे काम हमारे हो नहीं पाते। तो परमात्मा कहते हैं सारे नशे को, ये जो नेगेटिविटी का नशा है, ये मेरे को तुम समर्पित कर दो। कब? मेडिटेशन में या मुझसे बात करके। हम सोचते हैं कि हमने परमात्मा के ऊपर या शिवलिंग के ऊपर डाल दिया, लेकिन वो तो एक पत्थर है, परमात्मा के केवल एक प्रतीक, एक निशानी है, है ना। तो जैसे आप या तो मेरी फोटो से बात करें या तो आप मुझसे बात करें। अब फोटो से बात करना मतलब शिवलिंग से बात करना, अब मुझसे बात करना जैसे प्रतीक मतलब उसका कि आप परमात्मा से मेडिटेशन करें। परमात्मा परम धाम में, आलम अरवाह में रहते हैं, निर्वाण धाम में रहते हैं, ब्रह्मलोक में रहते हैं, शिवलोक में रहते हैं। तो उसका जो धाम है परमात्मा का, वह उसको पहचाने और तभी जाकर के आप वहाँ पर जाकर के आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मन ही मन में, मेडिटेशन में, और आप अपनी सारी प्रॉब्लम्स परमात्मा के सामने रख सकते हैं। तो बाबा कहते हैं कमजोरियों को दूर करने का सहज साधन है क्या? जो भी कुछ संकल्प में आता है वह बाप को अर्पण कर दो। वो धतूरा भांग नहीं अर्पण करना। हमारे संकल्प या तो प्योर होते हैं या तो इम्प्योर होते हैं। अब आप समझ गए, इम्प्योर मतलब भांग धतूरा। तो अब जो भी हमारे अंदर पवित्र संकल्प आते हैं उनको हमें क्या करना है, अर्पण करना है परमात्मा को। प्रभु मेडिटेशन में बैठ कर बाबा ये सारी चीज़ें आ रही हैं, ये संकल्प आ रहा है और ये संकल्प आ रहा है, कौन सा संकल्प अच्छा है, क्या चीज़ करी जाए, क्या ना करा जाए, आप कृपया मुझे बताएं। और मेडिटेशन में आपको आंसर्स मिल जाते हैं, या तो आपको आध्यात्मिक ज्ञान लेते हुए अगले दिन आपको आंसर मिल जाएगा। तो सब कुछ क्या करो, परमात्मा को अर्पण कर दो उनको। जब हम कंफ्यूज होते हैं, अपनी बुद्धि नहीं लगानी, सब जिम्मेवारी बाप को दे दो तो स्वयं स्वतंत्र हो जाएंगे। ज़्यादा अपनी बुद्धि चलाई तो क्या होता है, हम गलत स्टेप ले लेते हैं। तो परमात्मा को जिम्मेवारी देना मतलब कि हे प्रभु ये सारी चीज़ें हैं, ये सिचुएशन है मेरे सामने, बाबा मैं क्या करूं। मेडिटेशन में बैठे आपने पूछा वो बातें, तो ऑटोमेटिकली आपको क्या होगा, कहीं ना कहीं से साइन मिलेगा, प्रोवाइडेड कि आपका जो संकल्प है, आपकी जो इच्छा है वो बिल्कुल ही सकारात्मक पवित्र हो, कि आप जो करना चाहें वो अच्छा हो, सबको भला हो और अपना भी भला हो। तो उस चीज़ में परमात्मा आपको गाइड करेंगे। सिर्फ एक दृढ़ संकल्प रखो कि मैं बाप का और बाप मेरा, तो परमात्मा मेरे हो गए और मैं उनका हो गया, तभी तो सारी शक्तियां उनकी मेरी, सारे गुण उनके मेरे। अब मैं उनके अनुसार चलूं तो परमात्मा भी मेरे को मदद करेंगे। वो चलना कैसे होता है वो आप ब्रह्मा कुमारी में सीखते हैं। जब इस अधिकारी स्वरूप में स्थित होंगे तो अधीनता ऑटोमेटिक निकल जाएगी। बाबा मेरा है, मैं बाबा का हूँ, तो बाबा के जो भी गुण हैं, जो भी शक्तियां हैं, मेरे को जो इस्तेमाल करनी है इस कार्य को पूर्ण करने के लिए, सक्सेसफुल होने के लिए, वो मेरे हैं, क्योंकि मैं परमात्मा का हूँ और परमात्मा मेरे हैं। तो बाबा कहते हैं जब इस अधिकारी स्वरूप में स्थित होंगे तो अधीनता ऑटोमेटिक निकल जाएगी। किससे अधीन है? वही नशे वाली चीज़ है। क्या होगा, मैं कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता, मेरे अंदर इतने गुण हैं कि नहीं हैं, मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, पहले तो मैं फेल हो गया था, वो लोग सक्सेसफुल हैं, मेरे को हेल्प करेंगे नहीं करेंगे, वो मुझे मदद करेंगे नहीं करेंगे। इतने सारे डाउट, इतने सारे नेगेटिविटी, इतने सारे नकारात्मक संकल्पों को बाबा कहते हैं वो ऑटोमेटिक निकल जाएगी। अधीनता इनके ऊपर, आप इनके ऊपर निर्भर नहीं होंगे। तो हर सेकंड ये चेक करो, बाबा कहते हैं कि मैं बाप समान, बाबा समान, थॉट्स हमारे उनके जैसे, सर्व शक्तियों का अधिकारी, सारी शक्तियां जिनके बारे में मैंने दिया है लिंक में, आप उन पर क्लिक करें, आप पता कर सकते हैं कौन सी शक्तियां हैं, और अपने ब्रह्मा कुमारी सेंटर पर जाकर के पता कर सकते हैं इन शक्तियों को कैसे लें हम। जैसे निर्णय करने की शक्ति, सहन करने की शक्ति, परखने की शक्ति, राइट क्या है, रॉन्ग क्या है, क्या सही है क्या गलत है, ये सारी शक्तियां और भी बहुत सारी हैं।
तो बाबा कहते हैं हर सेकंड ये चेक करो कि मैं बाप समान सर्व शक्तियों का अधिकारी, मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ हूँ कि नहीं हूँ। अगर मेडिटेशन से लिंक टूटा हुआ है, अगर आप डिवाइन नॉलेज नहीं ले रहे हैं, आध्यात्मिक ज्ञान, तो आपका ज़रूर ही क्या है, लिंक टूटा हुआ है। तो लिंक को जोड़ना कैसे है? अगर आपको ज्ञान नहीं पता तो आप लिंक को कैसे जोड़ें उसका आकर के ज्ञान लें। टेलीपैथिक कम्युनिकेशन परमात्मा से क्या से होती है, आत्मा का आत्मा परमात्मा से मिलन कैसे होता है, संकल्प शक्ति से हम बाबा से कैसे बात करके अपने सारे प्रॉब्लम्स के आंसर्स ढूंढ सकते हैं, ये सब कुछ आपको सिखाया जाता है ब्रह्मा कुमारी में। तो इस वरदान के साथ में महाशिवरात्रि की आपको शुभकामनाएं फिर से। ओम शांति।